हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। आज के इस सेशन में we'll be taking up questions of relative speed जो प्रीवियस ईयर में CSAT एग्जामिनेशन में आए हैं। Relative speed जिसको कि हिंदी में कहेंगे सापेक्ष चाल। और अब तक तुमने कनेक्ट नहीं किया है मुझसे तो you can message me on Telegram at A D I T Y A K T, या फिर मुझे ईमेल कर सकते हो at A D I T Y A K T dot M A T H one zero one at the rate Gmail dot com. Relative speed का कॉन्सेप्ट कब ज़रूरत पड़ता है हमें, जबकि दो बॉडीज है, दो व्हीकल्स है जो कि सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हो या फिर अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हो, और उस केस में हमें ये देखना हो कि कब वो मिलेंगे या कितना उनके बीच में गैप होगा, या चोर और पुलिस है, चोर भाग रहा है, पुलिस भाग रही है उसके पीछे। वैसे क्वेश्चंस जितने भी आएंगे इन क्वेश्चंस में हमें देखना पड़ेगा, relative speeds का कॉन्सेप्ट को अप्लाई करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल कि दो ट्रेन है हमारी, ठीक है, तो दोनों ट्रेन अगर सेम डायरेक्शन में जा रही हैं, सेम डायरेक्शन में जा रही हैं, फिर चाहे वो एक पॉइंट से शुरू हो या अलग अलग पॉइंट से शुरू हो, अगर उनकी स्पीड एस वन और एस टू है, डायरेक्शन सेम है, या फिर दो पर्सनस हैं, ठीक है, और दोनों सेम डायरेक्शन में भाग रहे हैं, एक की स्पीड एस वन है, दूसरे की स्पीड एस टू है, तो ऐसे किसी भी केस में जबकि डायरेक्शन सेम है, तो जो relative speed हमारा होगा वो बड़ी स्पीड में से, यानी कि S one minus S two हमारा relative speed आ जाएगा अगर S one greater than S two है तो। और अगर उन्होंने सेम पॉइंट से स्टार्ट किया तो जिसकी स्पीड ज़्यादा होगी वो जाहिर सी बात है आगे जाएगा, वो ज़्यादा आगे निकलेगा, जिसकी स्पीड कम होगी वो कम आगे निकल पाएगा क्योंकि वो स्लो है कंपेरेटिवली। तो अगर सेम पॉइंट से है तो जाहिर सी बात है जिसकी स्पीड ज़्यादा है वो ज़्यादा आगे निकलेगा। पर अगर सेम पॉइंट से नहीं है, फॉर एग्जांपल जैसे चोर और पुलिस है, पहले चोर ने भागना शुरू किया, फिर उसके बाद में पुलिस वाला उसके पीछे भाग रहा है, कुछ टाइम बाद शुरू करेगा, इमीडिएटली शुरू करेगा तो पकड़ ही लेता। अगर साथ में ही दोनों शुरू करते तो पकड़ ही लेता तुरंत ही, फिर भागने की जरूरत ही क्या थी, है कि नहीं। तो सेम टाइम पे तो शुरू नहीं किया होगा, पहले चोर भागा, कुछ दूर तक भागा, उसके बाद पुलिस वाला उसके पीछे भाग रहा है। थिंक अबाउट इट, अगर पुलिस वाला उसके पीछे भाग रहा है, पुलिस वाले को उसको पकड़ना है, चोर को पकड़ना है, तो पुलिस वाले की स्पीड चोर से ज़्यादा होनी चाहिए, इजंट इट सो, तभी तो पकड़ पाएगा। तो क्या ये बात समझ में आती है? तो अगर पुलिस वाला पीछे से भाग रहा है तो उसकी स्पीड ज़्यादा होनी चाहिए, तभी वो पकड़ पाएगा, तभी वो कैच कर पाएगा। और जो बीच की डिस्टेंस ऑलरेडी हो गई है उनके बीच की, वही डिस्टेंस तो कवर अप करनी है, उसको जीरो करना है डिस्टेंस को। फॉर एग्जाम्पल अगर ऑलरेडी चोर एक किलोमीटर दौड़ चुका है तो एक किलोमीटर का गैप है बिटवीन चोर एंड पुलिस, और अब जब पुलिस वाला उसके पीछे भागेगा तो पुलिस वाले को ये जो एक किलोमीटर गैप है इसी गैप को जीरो करना है। जैसे ये गैप जीरो होगा तुरंत पुलिस वाला चोर को पकड़ लेगा, नैब कर लेगा, इसके बाद क्यों भागेगा, ठीक है। तो जो relative speed होगी हमारी पुलिस वाले की चोर के रिस्पेक्ट में, पुलिस वाले की स्पीड अगर हम एस वन माने, चोर की स्पीड एस टू माने, क्योंकि एस वन को एस टू से बड़ा होना पड़ेगा, तो relative speed आ जाएगी S one minus S two, यानी कि पुलिस वाले की स्पीड माइनस चोर की स्पीड, इस स्पीड से पुलिस वाला चोर को पकड़ेगा। तो फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे हम कहें कि पुलिस वाले की स्पीड लेट से S P and that is equal to six kilometre per hour और चोर की स्पीड दैट इज एस सी, ठीक है, that is equal to five kilometre per hour.
चोर एक घंटे में पाँच किलोमीटर भाग रहा है और पुलिस वाला छः किलोमीटर भाग रहा है, ठीक है। चोर की स्पीड को कम ही रखा है हमने क्योंकि पुलिस वाले की स्पीड बहुत ज़्यादा होगी नहीं, तो दैट इज़ वाई। और अगर इनके बीच गैप एक किलोमीटर है ऑलरेडी, तो relative speed हमारी कितनी आ रही है, सिक्स माइनस फाइव यानी कि वन किलोमीटर पर आवर, यानी कि एक घंटा लगेगा, एक घंटे तक दोनों भागेंगे तब जाके पकड़ पाएंगे एक दूसरे को, यानी कि तब जाके पुलिस वाला चोर को पकड़ पाएगा, चोर तो भाग ही रहा है, वो थोड़ी पकड़ने वाला है, ठीक है। तो क्या ये बात समझ में आती है? अब सेम डायरेक्शन वाला केस तो समझ में आया, ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा तब क्या होगा? अगर मामला ऑपोजिट डायरेक्शन का है, यानी कि जैसे दो ट्रेन हैं हमारी, दोनों एक दूसरे की तरफ आ रही हैं, तो कब क्रॉस करेंगी एक दूसरे को, या फिर एक्सीडेंट है तो कब एक्सीडेंट होगा, ठीक है, या क्रॉस कर रही है तो कब एक दूसरे को क्रॉस करेंगी। यहाँ पे क्या करेंगे ऐसे केसेस में क्या होगा, क्योंकि दोनों हमारे ट्रेन जो है एक दूसरे की तरफ आ रही है, तो पहली वाली ट्रेन भी दूसरे की तरफ आ रही है, दूसरी पहली वाली की तरफ आ रही है, या दो पर्सन हैं वो दोनों एक दूसरे की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, ईना और मीना ये दोनों एक दूसरे की तरफ भाग रहे हैं, ईना की स्पीड एस वन है, मीना की स्पीड एस टू है, ठीक है, तो दोनों एक दूसरे की तरफ भाग रहे हैं। तो अगर एक अकेला भागता तो समय लगता दोनों को एक दूसरे के पास पहुंचने में, क्योंकि अकेला भाग रहा था। जब दोनों भाग रहे हैं तो दोनों अपने स्पीड से डिस्टेंस को लगातार कम कर रहे हैं, तो समय कम लगेगा, समय कम लगेगा, ठीक है। या फिर अगर दोनों साथ में ही हैं और ऑपोजिट डायरेक्शन में भागेंगे, ऐसा भी तो हो सकता है। ईना और मीना पहले साथ में थे बट उनका ब्रेकअप हो गया, तो अब दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में भाग रहे हैं, एस वन से एस टू से। भाई पहला वाला भी ऑपोजिट केस था बट पहले वाले में ऑपोजिट जा रहे थे एक दूसरे की तरफ, अब ऑपोजिट जा रहे हैं एक दूसरे से दूर, ठीक है, दूर जाना चाहते हैं। तो ऐसे दोनों ही केसेस में हमारा मामला क्या बनेगा कि यहाँ पे जो relative speed होगी हमारी हो जाएगी S one plus S two, एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं तो भी यही होगा और एक दूसरे से दूर जा रहे हैं तब भी यही कहानी बनेगा हमारा S one plus S two का। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, तो same direction opposite direction relative speed वाला मामला तो अपना क्लियर हो गया। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आते हैं मीटिंग पॉइंट से रिलेटेड, यानी कि दोनों एक दूसरे से मीट करते हैं, जैसे कि ट्रेन है क्रॉस करेंगी तो मीटिंग पॉइंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है, या फिर दो पर्सन एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, या दो कार्स एक दूसरे की तरफ आ रही है तो एक दूसरे को क्रॉस करेंगे। ऐसे क्वेश्चंस में हमें कैसे अप्रोच करना है ये समझ लेते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल देखो, दो केसेस बनेंगे जब भी मीटिंग वाले केसेस होंगे, ठीक है। तो मुलाकात के केसेस दो तरह के हो सकते हैं। मीटिंग का केस एक ही हो सकता है कि दोनों जो दोनों कार है, ट्रेन है, बस है, पर्सन्स है, दोनों सेम टाइम पे स्टार्ट किए, ठीक है, चाहे वो पर्सन्स हो या फिर ट्रेन हो या फिर कुछ भी हो, दोनों ने सेम टाइम पे स्टार्ट किया। लेट अस से एक की स्पीड एस वन है, दूसरे की स्पीड एस टू है, उनके बीच का जो डिस्टेंस है that is equal to D, that is equal to D. D distance cover करना है उनको, डिस्टेंस जीरो करना है, मिलेंगे डिस्टेंस हो जाएगा जीरो। लेट अस से वो इस पॉइंट पे मिल रहे हैं, टाइम लग रहा है उनको टी, तो टी टाइम में पहले वाले ने कितना डिस्टेंस कवर किया होगा एस वन इंटू टी, दूसरे ने कवर किया होगा एस टू इंटू टी, और टोटल डिस्टेंस हमें क्या पता है दैट इज इक्वल टू डी। तो D is equal to S one T plus S two T, यानी कि D is equal to S one plus S two into T. और हमें डिस्टेंस पता है और स्पीड पता है दोनों की, तो टाइम यहाँ से निकल आएगा, टाइम हमारा आ जाएगा D upon S one plus S two.
और यही डायरेक्टली भी समझ सकते थे कि जब दोनों एक दूसरे की तरफ जा रहे हैं, अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो जाहिर सी बात है स्पीड हमारी हो जाएगी, relative speed हो जाएगी S one plus S two, यानी कि distance हमारी S one plus S two से कम होगी उनके बीच की, ठीक है। और फिर टोटल उनको दूरी तय करनी है डी किलोमीटर्स की या डी मीटर्स की, जितना भी होगा डी से डिवाइड कर दोगे S one by S two से तो टाइम आ जाएगा अपना। क्या ये बात क्लियर है? ये तब है जबकि सेम टाइम पे स्टार्ट किया है, सेम टाइम पे स्टार्ट किया, बट हमेशा ऐसा हो ऐसा ज़रूरी तो नहीं। ऐसा भी हो सकता है कि पहले पर्सन ने स्टार्ट किया लेटेस्ट से सेवन ए एम पे, स्पीड है एस वन, और सेकंड पर्सन ने स्टार्ट किया है एस टू की स्पीड से, लेकिन सेवन ए एम पे नहीं नाइन ए एम पे स्टार्ट किया है। उनके बीच की distance अभी भी डी है। अब ये पर्सन भी हो सकते हैं, ट्रेन भी हो सकती है, ठीक है। जब भी ऐसा केस हो कि दोनों ने डिफरेंट टाइम पे स्टार्ट किया है, टाइम सेम नहीं है बल्कि टाइम डिफरेंट है, तो अगर टाइम डिफरेंट है तो सबसे पहले हम देखेंगे दोनों का टाइम सेम करेंगे। कैसे सेम करेंगे? सेवन ए एम पे पहले ने स्टार्ट किया तो सेवन ए एम से लेकर नाइन ए एम तक देख लो कि कितना distance ट्रैवल कर लिया होगा पहले वाले पर्सन ने। सेवन ए एम से चल रहा है, दो घंटे बाद की बात हम कर रहे हैं नाइन ए एम की, नाइन ए एम यानी कि टू आवर्स के बाद की बात कर रहे हैं। इन टू आवर्स कितना कवर किया होगा इसने? एस वन एक घंटे में कवर कर रहा है तो टू एस वन कवर कर लिया होगा। बची हुई distance कितना हुआ? D minus two S one. और अब सेम टाइम है दोनों के लिए, अब बाकी चीज़ पिछले क्वेश्चन जैसा ही है, ठीक है। तो अब एक्स्ट्रा टाइम कितना लगेगा? नाइन ए एम के बाद की बात करें, नाइन ए एम के बाद का जो टाइम लगेगा that T will be equal to distance जो कि रिमेनिंग है D minus two S one and this divided by S one plus S two. तो ये हमारा एडिशनल टाइम आ जाएगा। टू आवर्स तो पहले लग चुके हैं, ठीक है। एक्चुअल टाइम अगर सेवन ए एम से काउंट करोगे तो टू प्लस टी होगा और नाइन ए एम से काउंट करोगे तो टी एडिशनल टाइम ऐड कर दोगे। क्लियर है? ठीक है। अब क्वेश्चंस इस अंडरस्टैंडिंग के साथ में अपने करना स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। पहला सवाल है from 2022 examination, a person X from a place A and another person Y from a place B sets out at the same time to walk towards each other. सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? सेम टाइम पे स्टार्ट किया उन्होंने। Okay, the places are separated by a distance of 15 kilometer, यानी कि distance है 15 किलोमीटर का, d की वैल्यू 15 किलोमीटर है। X walks with a uniform speed of 1.5 kilometer per hour and Y walks with a uniform speed of 1 kilometer per hour in the first hour with a uniform speed of 1.25 kilometer per hour in the second hour. Basically बात समझने वाली क्या है कि x की स्पीड क्या है, 1.5 kilometre per hour uniform speed है और पूरे टाइम यही स्पीड रहती है, पूरे टाइम यही स्पीड रहती है, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, x 1.5 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है, यानी कि इसी चाल से वो पूरे समय चलता रहता है, लेकिन y के साथ ऐसा नहीं है। Y कहता है हर घंटे पे अपना हम स्पीड बदलेंगे, तेज होता जा रहा है, ठीक है। पहले चल रहा है वन किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, एक किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, इसके बाद में अगले घंटे में सेकंड आवर में ही इज स्पीडिंग अप और स्पीड हो जाती है 1.25 किलोमीटर पर आवर। थर्ड आवर में हो जाती है 1.5 किलोमीटर पर आवर, यानी कि कितना इंक्रीज करिए, पहले वन से हुई 1.25, देन हुई 1.5 और फिर क्वेश्चन कह रहा है एंड सो ऑन, फिर इसके बाद ऐसे ही बढ़ेगी। यानी कि ये बढ़ कैसे रही है, एक अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में बढ़ रही है, समांतर श्रेणी में बढ़ रही है, लगातार 0.25 किलोमीटर पर आवर का इंक्रीज हो रहा है, 0.25 किलोमीटर पर आवर का इंक्रीज हो रहा है, यानी कि अगले घंटे में स्पीड हो जाएगी 1.5 प्लस 0.25, तो दैट विल बी 1.75 किलोमीटर पर आवर, और फिर उसके बाद अगले घंटे में हो जाएगी प्लस 0.25, यानी कि 2 किलोमीटर पर आवर। क्या ये बात क्लियर है? और ऐसे ही लगातार बढ़ती रहेगी जब तक वो दोनों एक दूसरे से मिल नहीं जाएंगे, मुलाकात नहीं हो जाएगी। ओके, क्वेश्चन हमसे पूछा निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, which of the following statements is are correct. पहला स्टेटमेंट है they take five hours to meet, उन्हें मिलने में पाँच घंटे लगते हैं। दूसरा स्टेटमेंट है they meet midway between A and B, A और बी के बिल्कुल मध्य में मिलते हैं। दोनों को हमें चेक करना है, ठीक है। पहले पहला स्टेटमेंट चेक करते हैं क्या वो पाँच घंटे में मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं। टोटल डिस्टेंस है फिफ्टीन किलोमीटर का। ओके, एक पर्सन एक्स आ रहा है पॉइंट ए से और वाई आ रहा है पॉइंट बी से। अब अगर पाँच घंटे बाद वो मिलते हैं तो पाँच घंटे में एक्स ने कितना चला होगा, फाइव आवर्स में एक्स ने कितना ट्रैवल किया होगा। एक्स की स्पीड है वन पॉइंट फाइव, तो वन पॉइंट फाइव इंटू फाइव यानी कि सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर ट्रैवल किया होगा एक्स ने। अब अगर उनको पाँच घंटे बाद एग्जैक्टली मिलना है तो वाई को भी सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर ही ट्रैवल करना होगा, तभी यह काम बनेगा, है कि नहीं। पहले आवर में वाई ने कितना ट्रैवल किया होगा, आवर नंबर वन में वाई ने ट्रैवल किया है वन, वन किलोमीटर का। सेकेंड आवर में ट्रैवल किया है वन पॉइंट टू फाइव, थर्ड में किया है वन पॉइंट फाइव, फोर्थ आवर में किया है वन पॉइंट सेवन फाइव और फिफ्थ आवर में किया है टू किलोमीटर्स। टोटल वन, वन पॉइंट टू फाइव, वन पॉइंट फाइव, one point seven five, two. चाहो तो ऐसे ऐड कर लो, अदरवाइज देख लो कि ये एक हमारा अरिथमेटिक प्रोग्रेशन है, समांतर श्रेणी है। तो हम इसका जो एवरेज वैल्यू है, एवरेज वैल्यू यानी कि जो एग्जैक्टली बीच की वैल्यू है वन पॉइंट फाइव और टोटल टर्म्स कितने हैं, फाइव है, तो वन पॉइंट फाइव इंटू फाइव ये टोटल डिस्टेंस ट्रैवल्ड होगी, यानी कि ये भी आ रही है हमारी इक्वल टू सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर। तो वाई ने भी सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर ही ट्रैवल किया है, दोनों ने सेम डिस्टेंस ट्रैवल किया है और seven point five plus seven point five travel करके टोटल कितना आ रहा है, टोटल आ रहा है फिफ्टीन किलोमीटर्स का। यानी कि बिल्कुल करेक्ट बात कही है, पाँच घंटे के बाद में ही मिलते हैं, तो पहला स्टेटमेंट ट्रू है। सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है they meet midway, exactly बीच में मिलते हैं। तो जाहिर सी बात है जब दोनों ने सेम डिस्टेंस ट्रैवल किया है तो जो पॉइंट है वो एग्जैक्टली मिडिल में है, तो सेकंड वाला स्टेटमेंट भी बिल्कुल ट्रू है। दोनों स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा। तो पहला क्वेश्चन तो डन हो गया। ओके, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। Question number two, two trains leave New Delhi at the same time, one travels north at 60 kilometre per hour, other travels south at 40 kilometre per hour. North और साउथ यानी कि ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, एक जा रहा है नॉर्थ की तरफ, एक जा रही है साउथ की तरफ। After how many hours will the trains be 150 kilometre apart. तो सेम स्टेशन न्यू दिल्ली से दो ट्रेन्स निकल रही हैं ठीक है, नॉर्थ इस डायरेक्शन में, साउथ इधर होगा, ईस्ट और वेस्ट। अब एक ट्रेन जा रही है नॉर्थ की डायरेक्शन में और सेकेंड ट्रेन जा रही है साउथ की डायरेक्शन में। नॉर्थ वाले की स्पीड है 60, साउथ वाले की स्पीड है 40, और क्योंकि दोनों ट्रेन ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रही हैं तो relative speed क्या हो जाएगा, या उनके बीच की दूरी किस स्पीड से बढ़ेगी, 60 प्लस 40, यानी कि 100 किलोमीटर पर आवर से उनके बीच की distance बढ़ने वाली है। और क्वेश्चन पूछा है कितने घंटे के बाद में ट्रेन के बीच का distance है वो 150 किलोमीटर हो जाएगा। कितने घंटे बाद रेलगाड़ियाँ 150 किलोमीटर की दूरी पे होंगी, तो टाइम हमारा हो जाएगा equal to total distance travel कितनी है, 150 किलोमीटर ट्रैवल करना है, स्पीड है 60 प्लस 40 यानी कि 100 की 150 बाई 100, तो आंसर आ जाएगा 1.5 आवर्स या 3 बाई 2 आवर्स, ऑप्शन ए आंसर आ जाएगा। क्या ये बात क्लियर है? ठीक है, ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो क्वेश्चन कह रहा है a bus is moving at a speed of 30 kilometre per hour ahead of a car with speed of 50 kilometre per hour. तो बस की स्पीड है 30 किलोमीटर पर आवर और कार की स्पीड है 50 kilometre per hour. How many kilometre apart are they if it takes 15 minutes for the car to catch up the bus. एक बस 50 किलोमीटर प्रति घंटे की गति वाली कार के आगे 30 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है, यानी कि बस चल रही है आगे कार के, और कार को बस को पकड़ने में लग रहा है 15 मिनट का टाइम। तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि कितना distance होगा उनके बीच का। ठीक है, तो बस की स्पीड हमें कितना दिया है, गिवन है थर्टी, थर्टी की स्पीड से चल रही है, और उसके पीछे एक कार चल रही है छोटी सी, और कार की स्पीड है 50। लेट अस से distance है हमारा डी का, दोनों जा रही है सेम डायरेक्शन में, और अगर डायरेक्शन उनके बीच का सेम है तो relative speed क्या हो जाएगा, यानी कि कार किस स्पीड से बस का पीछा कर रही है, तो कार बस का पीछा किस स्पीड से कर रही होगी, 50 माइनस 30, एस वन माइनस एस टू, बड़ी ज़्यादा स्पीड माइनस कम स्पीड। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, स्पीड आ गई हमारी, relative speed आ जाएगी 50 माइनस 30, यानी कि 20 किलोमीटर एक घंटे में ट्रेवल करेंगे। कार 20 किलोमीटर एक घंटे में कवर अप कर पाएगी कार और बस के बीच का जो गैप है, लेकिन 15 मिनट में ही कार बस को पकड़ लेती है। 15 मिनट यानी कितना हुआ, वन बाई फोर आवर में। तो distance ट्रेवल कितना होगा, डी की वैल्यू हमारी आ जाएगी, D will be equal to relative speed that is 20 multiplied by one by four, यानी कि 5 किलोमीटर उनके बीच का गैप होगा, 5 किलोमीटर उनके बीच का गैप होगा। क्या ये बात क्लियर है? ठीक है, इस बात को ऐसे भी समझ सकते हो कि लेट अस से कार यहाँ से चल रही है, इस पॉइंट पे है, बस इस पॉइंट पे है, लेट अस से टी टाइम के बाद में कार बस को पकड़ पाती है, और टी की वैल्यू हमें गिवन है 15 मिनट्स है, तो 15 मिनट्स में, ठीक है, क्लियर है, 15 मिनट्स के बाद में पकड़ पाती है, तो 15 मिनट्स में कितना ट्रैवल किया होगा बस ने, कितना ट्रैवल किया होगा 15 मिनट्स में, 30 इंटू 15 मिनट्स यानी कि फिर 30 इंटू वन बाई फोर बस ने ट्रैवल किया होगा। क्या बात समझ में आती है? और कार ने कितना ट्रैवल किया होगा, कार ने 15 मिनट्स में कितना ट्रैवल किया होगा, 15 इंटू वन बाई फोर।
और जो डिफरेंस है इनके बीच का वो डी के बराबर होगा, that will be equal to D. तो यहाँ से भी सॉल्व हो जाएगा। मतलब बेसिकली हम कर तो यही रहे हैं ना, अल्टीमेट relative speed का मतलब क्या हुआ कि जो कार और बस अगर सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो जो डिफरेंस उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो गैप कितने टाइम में कम होगा, किस स्पीड से कम होगा, उस स्पीड से कम होगा जितना स्पीड का डिफरेंस होगा दोनों का। वही हमने सॉल्व किया है। Clear? Next question, One local and another express train were proceeding in the same direction on parallel tracks at 29 km per hour and 65 km per hour respectively. एक लोकल और दूसरी एक्सप्रेस ट्रेन समानांतर पटरियों पर क्रमशः 29 किलोमीटर प्रति घंटा और पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से समान दिशा में आगे बढ़ रही हैं। पहले ड्राइवर ने देखा कि तेज ट्रेन को उसके पास से गुजरने में ठीक 16 सेकंड लगे। The driver of the former noticed that it took exactly 16 seconds for the faster train to pass by him. What is the length of the faster train? तेज ट्रेन की लंबाई कितनी है? तो देखो ड्राइवर अंदर बैठा हुआ है, किस ट्रेन के अंदर बैठा है? तेज ट्रेन को देख रहा है गुजरते हुए, यानी कि वो स्लो वाली ट्रेन के अंदर बैठा है, उनतीस किलोमीटर प्रति घंटे वाली ट्रेन के अंदर बैठा हुआ है, और वो देख रहा है तेज वाली ट्रेन उसको साठ सिक्सटीन सिक्सटीन सेकंड्स में क्रॉस कर रही है। यानी मतलब क्या हुआ, स्लो ट्रेन के अंदर बैठा है वो, ठीक है, और उसको जो तेज वाली ट्रेन है वो दिख रहा है कि उसको क्रॉस करने में कितना समय लगा, सिक्सटीन सेकंड्स का। हमेशा ध्यान रखो, देखो हमने लास्ट सेशन में क्वेश्चंस किए थे कुछ, तो वहाँ पे क्या देखा था कि जब भी ट्रेन एक दूसरे को क्रॉस करती है तो टोटल लेंथ जो दोनों की होती है उसको ऐड करते हैं हम, है कि नहीं। लेकिन यहाँ पे क्या है कि जो ड्राइवर है वो ट्रेन के अंदर बैठा है, तो अगर तुम किसी ट्रेन के अंदर बैठे हो और तुम किसी दूसरी ट्रेन को देख रहे हो तो तुम सिर्फ दूसरी ट्रेन को देखोगे, तुम्हारी ट्रेन की लेंथ तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट फिर नहीं है, ठीक है। तो ऐसे केस में क्या होगा कि जब तुम किसी ट्रेन के अंदर बैठ के दूसरी ट्रेन को देख रहे हो तो सिर्फ और सिर्फ उस ट्रेन की क्रॉस होती हुई लेंथ को देखोगे। वैसे ही ड्राइवर जो स्लो ट्रेन में बैठा है वो भी सिर्फ और सिर्फ जो फास्ट ट्रेन है उसको क्रॉस होता हुआ देखेगा, तो जो टोटल लेंथ ट्रेवल्ड होगी वो फास्ट ट्रेन की लेंथ होगी। देखना शुरू करेगा कब, जब फास्ट ट्रेन का इंजन उसको दिखेगा, और खत्म कब होगा, जबकि पूरी की पूरी ट्रेन पार कर जाएगी, इंजन पहुंच जाएगा आगे और बैक साइड उसको दिखेगा। तो टोटल लेंथ ट्रेवल्ड होगी exactly equal to length of the fast train. और relative speed क्या होगी, 65 की स्पीड से फास्ट ट्रेन चल रही है, 29 की स्पीड से स्लो ट्रेन चल रही है, दोनों चल रही है सेम डायरेक्शन में, समान दिशा में चल रही है, तो relative speed हो जाएगी 65 माइनस 29, यानी कि 36 किलोमीटर पर आवर। टाइम लग रहा है कितना, 16 सेकंड्स का। टाइम है सेकंड्स में, डिस्टेंस है मीटर में, तो सबसे पहले कन्वर्ट करोगे इसको 36 into five by eighteen metre per second में, यानी कि ये हो जाएगा 10 मीटर पर सेकंड। तो लेंथ हमारी आ जाएगी 10 metre per second multiplied by 16 seconds, तो यानी कि 160 metres, 160 metres option C. Clear है बात? Okay, next question. A freight train left Delhi for Mumbai at an average speed of 40 kilometre per hour. Two hours later, an express train left Delhi for Mumbai following the freight train on a parallel track at an average speed of 60 km per hour. So how far from Delhi would the express train meet the freight train? Same direction में जा रही है, समय क्या है, समय अलग अलग है। एक फ्रेट ट्रेन पहले निकलती है और फ्रेट ट्रेन जा रही है 40 की स्पीड से, ठीक है, दिल्ली से जा रही है, let us say this is Delhi, तो टू आवर्स तो चल रही वो फ्रेट ट्रेन, ठीक है, let us say this is freight train here after two hours, दो घंटे में कितना चल रही होगी, 40 की स्पीड से चल रही है, तो 40 इंटू टू।
80 किलोमीटर ट्रैवल कर लिया होगा और अभी भी ये 40 की स्पीड से आगे जा रही है। और अब दो घंटे के बाद में स्टार्ट की है एक दूसरी ट्रेन जो कि 60 की स्पीड से चल रही है। क्वेश्चन ये पूछा है दोनों ट्रेन मिलेंगी कब, तो सेम डायरेक्शन पे जा रही है, ठीक है। डिस्टेंस कितना कवर करना है, पीछे वाली ट्रेन को 40 80 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करना है। टाइम कितना लगेगा, स्पीड होगी 60 माइनस 40, relative speed होगी 60 माइनस 40 यानी कि 20 किलोमीटर पर आवर। कितना समय लगने वाला है, समय लगेगा इनको 4 आवर्स का, इजंट इट सो। टाइम कितना लगेगा, टाइम हो जाएगा 80 डिवाइड बाई 20 यानी कि 4 आवर्स का। क्वेश्चन लेकिन ये नहीं पूछा है, क्वेश्चन ने पूछा how far from Delhi would the express train meet the freight train, कितना डिस्टेंस पे मिलेगी। तो देख लो जो हमारी एक्सप्रेस ट्रेन है ये 4 घंटे ट्रैवल की है भाई, ये स्टार्ट तो दिल्ली से ही हुई है, दिल्ली से 4 घंटे ट्रैवल किया है, तो टोटल डिस्टेंस ट्रैवल कितना होगा, यहाँ पे मिलेंगे लेटेस्ट से अगर इस पॉइंट पे कहीं पे जाके मिलते हैं, टोटल डिस्टेंस ट्रैवल कितना होगा, 4 आवर्स में कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया होगा, 4 इंटू सिक्सटी यानी कि 240 किलोमीटर्स, 240 किलोमीटर्स, ऑप्शन ये आंसर आ जाएगा। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, क्लियर, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Two car start towards each other, इस बार ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, from two places A and B which are at a distance of 160, 160 के डिस्टेंस पे है, स्टार्ट सेम टाइम पे कर रहे हैं 8:10 ए एम पे। If the speed of the cars are 50 and 30 kilometre per hour respectively, तो कितने टाइम के बाद में मिलेंगे। ओके, डिस्टेंस है 160 का, 160 किलोमीटर का डिस्टेंस है। पहली कार की स्पीड है 50, दूसरी की है 30, relative speed हो जाएगा 50 प्लस 30, तो टाइम लगेगा 160, टोटल डिस्टेंस कवर करना है, डिवाइड बाई 50 प्लस 30, तो 160 बाई 80 यानी कि 2 आवर्स का टाइम लगेगा, एग्जैक्टली 2 आवर्स का टाइम लगेगा। 8:10 पे स्टार्ट किया है, 8:10 प्लस 2 यानी कि 10:10 ए एम हो जाएगा आंसर हमारा, ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा। Clear. Next question, two cars X and Y start from two places A and B respectively which are 700 kilometers apart at 9 a.m. Both the cars run at an average speed of 60 km per hour. Car X stop करती है at 10 a.m. and again start करती है at 11 a.m. यानी कि 10 से 11 के बीच में कार X कुछ भी नहीं चलती, आराम करती है। While the other car Y continues to run without stopping. So when do the two cars cross each other? दोनों ट्रेन एक दूसरे, दोनों कार्स एक दूसरे को कब क्रॉस करेंगी? इस क्वेश्चन में फर्क क्या है कि यहाँ पे जो कार एक्स है हमारी वो एक घंटे के लिए बीच में रुक रही है, जबकि कार वाई लगातार चल रही है। तो इस क्वेश्चन को करने का अप्रोच हमारा क्या होना चाहिए, जबकि दोनों कार की स्पीड हमारी सेम है, 60 ही है, 60 ही है दोनों कार का स्पीड, ठीक है। तो देखो एक काम हम ये कर सकते हैं कि 9 से स्टार्ट किया दोनों दोनों कार्स ने, ठीक है, एक्स और वाई, डिस्टेंस 700 है, एक तरीका ये हो सकता है कि हम नाइन एम से इलेवन एम तक दोनों कार ने कितना कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है ये निकाल लें, इसके बाद बची हुई डिस्टेंस तो दोनों, दोनों कार्स को कॉन्टिन्यूसली चलना है, ठीक है। तो कार एक्स जो हमारी है दस से ग्यारह तक ब्रेक लेती है, यानी कि नौ से ग्यारह तक कितना चली होगी वो एक्चुअल में, इलेवन ए एम पे वो सिर्फ एक घंटा ही चली है, नौ से दस चली है, उसके बाद तो ब्रेक ही लिया है उसने, तो एक घंटे में कितना ट्रैवल किया होगा, सिक्सटी किलोमीटर, जबकि कार वाई टू आवर्स चल चुकी है, यानी कि वन ट्वेंटी किलोमीटर चल चुकी है। तो बचा हुआ डिस्टेंस कितना बचा हमारा, seven hundred minus sixty plus one twenty, यानी कि seven hundred minus one eighty, five twenty kilometre बचा है। और अब दोनों कार्स एक दूसरे की तरफ आ रही हैं सिक्सटी की स्पीड से। Relative speed अब हमारा क्या होगा, स्पीड एडअप हो जाएंगी, जुड़ जाएंगी, तो टाइम लगेगा कितना, five twenty divided by sixty plus sixty, five twenty by one twenty, ठीक है। जीरो से जीरो गया, चार से काटोगे नीचे बचा तीन, ऊपर बचा तेरह, thirteen by three hours which is four and one by three hours, यानी कि फोर आवर्स और ट्वेंटी मिनट्स हो गया। लेकिन ये कब से स्टार्ट होगा, इलेवन ए एम के बाद है, तो इलेवन ए एम में ऐड करोगे फोर आवर्स और ट्वेंटी मिनट्स, इलेवन प्लस फोर यानी कि फिफ्टीन, यानी कि three P M plus twenty, three twenty P M पे ये दोनों कार्स एक दूसरे को क्रॉस करेंगी। Option B will be the answer. क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, क्या ये बात क्लियर है? ओके, अब इस क्वेश्चन को करने का एक और तरीका समझते हैं, और ये तरीका भी तुमको अगर समझ में आएगा तो मजा आएगा, ठीक है। देखो अब हम इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं, टोटल डिस्टेंस उनको ट्रैवल करना था सेवन हंड्रेड किलोमीटर्स का, और फर्क क्या है कि एक जो हमारी कार है, कार एक्स है, that is not travelling from ten A M to eleven A M, that car is not travelling from ten A M to eleven A M, यानी कि एक घंटे के लिए वो कार रुकी रहती है। उसकी वजह से हमें अपना कैलकुलेशन इस तरह से करना पड़ा। तो बजाय उसको रोकने के हम कहते हैं तुम और चल लो, कहते हैं तुम दस से ग्यारह भी चल लो, चला देते हैं उसको एक्स्ट्रा, लेकिन हमें सिर्फ सात सौ किलोमीटर चलना है, ठीक है, हमें सिर्फ सात सौ किलोमीटर चलना है। तो हम क्या करेंगे कि एक घंटे में वो जितना एक्स्ट्रा चलती उस डिस्टेंस को एडिशनली ऐड कर देंगे। क्या ये बात समझ पा रहे हो? दोनों कार एक दूसरे की तरफ आ रही हैं, relative speed हो जाएगी सिक्सटी प्लस सिक्सटी वन ट्वेंटी, तो एक घंटे में वो कार चलती सिक्सटी किलोमीटर और, तो सेवन हंड्रेड प्लस सिक्सटी ये टोटल डिस्टेंस हो गया हमारा, ठीक है। अपने क्वेश्चन को एक ही स्टेप में सॉल्व करने के लिए हमने ऐसा किया, सिक्सटी ऐड कर दिया, यानी कि एक घंटे में जितना वो डिस्टेंस ट्रैवल करती है वो ऐड कर दिया। आप डिवाइड कर देंगे सीधे relative speed से, यानी कि वन ट्वेंटी से, तो हमारा आंसर सीधे आ जाएगा। ये आ गया हमारा seven sixty by one twenty, zero से गया जीरो, चार से काटा उन्नीस बटे तीन, नाइनटीन बाई थ्री, यानी कि सिक्स आवर्स ट्वेंटी मिनट्स। ऐड कर दोगे किसमें, ये सिक्स आवर्स ट्वेंटी मिनट्स हम ऐड कर देंगे नाइन ए एम में, तो हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर? ठीक है, क्या इस बात को अप्रिशिएट कर पा रहे हो?
समझ पा रहे हो? अगर सेशन पसंद आ रहा है उसको लाइक जरूर करना है, अगर अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करना है, और कहीं पे भी किसी क्वेश्चन में क्वेरी रहा है, डाउट रहता है तो जरूर पूछना। अगला सवाल करते हैं। नेक्स्ट है, a thief running at 8 kilometre per hour is chased by a policeman whose speed is 10 kilometre per hour. If the thief is 100 meter ahead of the policeman, then the time required for the policeman to catch the thief will be what? 8 kilometre प्रति घंटे की गति से भाग रहा है एक चोर है और जिसको कि पुलिसकर्मी पूछा कर रहा है, और पुलिसकर्मी की स्पीड क्या है, 10 किलोमीटर प्रति घंटे है। तो यदि चोर पुलिसकर्मी से 100 मीटर आगे है तो पुलिसकर्मी को चोर को पकड़ने में कितना समय लगने वाला है? चोर भाग रहा है आगे, पुलिस वाला भाग रहा है पीछे, ठीक है। चोर की स्पीड है 8 किलोमीटर पर आवर, पुलिस वाले की स्पीड है 10। Relative speed क्या हो जाएगा, distance है 100 मीटर्स का, relative speed आ जाएगा 10 माइनस एट, 10 माइनस एट यानी कि 2 किलोमीटर पर आवर। ओके, तो टाइम कितना लगेगा, distance है 0.1 किलोमीटर और स्पीड है 2 किलोमीटर पर आवर, तो 0.1 बाई 2 डेसिमल हटाओगे 1 बाई 20 यानी 1 बाई 20 आवर्स का टाइम लगेगा। मल्टीप्लाई कर दो 60 से, आंसर आ जाएगा हमारा 3 मिनट्स। 3 मिनट्स में पुलिस वाला चोर को पकड़ लेगा। ओके, ठीक है। Next question, Aryan runs at a speed of forty kilo, 40 meters per minute. Rahul follows him after an interval of 5 minutes and runs at a speed of 50 meters per minute. Rahul's dog runs at a speed of 60 meters per minute and starts along with Rahul. The dog reaches Aryan and then comes back to Rahul and continues to do so till Rahul reaches Aryan. What is the total distance covered by the dog? Aryan 40 metre प्रति मिनट की गति से दौड़ता है। राहुल 5 मिनट के अंतराल के बाद उसका पीछा करता है और 50 मीटर प्रति मिनट की गति से दौड़ता है। राहुल का कुत्ता 60 मीटर प्रति मिनट की गति से दौड़ता है, राहुल के साथ चलना शुरू करता है। कुत्ता आर्यन तक पहुंचता है और फिर राहुल के पास वापस आता है और ऐसा तब तक करता रहता है जब तक राहुल आर्यन तक नहीं पहुंच जाता है। तो कुत्ते द्वारा तय की गई कुल दूरी कितनी होगी? एक बहुत ही प्यारा सा सवाल है, बहुत ही अच्छा सवाल है और ये क्वेश्चन तुम कमेंट में मेंशन करो इसका आंसर कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। इसको हम सेपरेट एक शॉर्ट वीडियो, बहुत क्वेश्चन बहुत मुश्किल नहीं है, समझने वाला है, थोड़ा सा ध्यान से समझना है, कोशिश करना है, थोड़ा इसके साथ टाइम स्पेंड करोगे तो ज़्यादा बेहतर समझ पाओगे। इसलिए इस क्वेश्चन को मैं तुमको होमवर्क की तरह दे रहा हूँ, इसको कमेंट में आंसर करो, इसका आंसर क्या आएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, और फिर सेपरेटली हम इस क्वेश्चन को एक छोटा सा वीडियो बना के डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो आज के सेशन में इतना ही रखते हैं। आई बिलीव सेशन पसंद आएगा, क्वेश्चन समझ में आएंगे। किसी भी क्वेश्चन में कहीं पे डाउट हो तो कमेंट में जरूर मेंशन करना। I believe this is the last question. तो और अगर कनेक्ट करना चाहते हो तो you can always connect with me at A D I T Y K T on Telegram, या फिर मुझे ईमेल कर सकते हो, ठीक है। अगर अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लेना, और कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी है तो कमेंट में जरूर मेंशन करना। That is all for this session. Bye bye, take care.